हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाया है bharwa mirchi. तो चलिए हमारे साथ हम इसे बना लेते हैं। Welcome to kitchen lovers TV. Kitchen lovers TV channel में आप सबका हार्दिक स्वागत। ये हमने मोटी मिर्ची ली है, इसे हमने अच्छी तरह से धो के पोंछ के रखा है। वज़न में देखेंगे तो ये 100 ग्राम है। तो आइए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने पैन में एक टेबलस्पून ऑयल डाला है और इसमें हम डाल रहे हैं दो टेबलस्पून भर के हमने बेसन लिया है और इसे हमें भूनेंगे और इसे हमें तब तक भूनना है जब तक ये बेसन हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और इस बेसन को हम धीमी आंच पे ही भुनेंगे, तेज़ आंच पे आप इसे ना भुनें। तो बेसन को भूनते हुए हमें दो मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं बेसन का कलर एकदम गोल्डन हो गया है। अब इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। पैन को हमने फिर से गरम करने को रख दिया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं दो टेबलस्पून कच्ची मूंगफली है ये। इसे थोड़ा सा हम भून लेते हैं। अब इसके बाद हम दूसरे मसाले भी इसमें हम डाल रहे हैं। तो सबसे पहले हमने डाला है एक टेबलस्पून तिल है ये, और इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच साबुत धनिया है। ये हम धीमी आंच पे ही इसे भून रहे हैं। आधा चम्मच जीरा है, आधा चम्मच सौंफ है। इसे हमें एक से डेढ़ मिनट तक ही भुनना है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ अब बिना सब्सक्राइब किए हुए मत जाइए। बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियोस की सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसे ठंडा करने के बाद ही हम इसे पीस लेंगे। तो ये हमारा ठंडा हो गया है। तो इन सारे मसालों को हमने जार में डाल दिया है। अब इसका हम पाउडर बनाएंगे। तो ये देखिए, इसको हमने पीस लिया है। आइए इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर ये मसाला ज़्यादा भी बन गया तो आप इसे दो चार दिन के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। तो ये देखिए, इसे हमें एकदम फाइन पाउडर बना दिया है। ये हमने लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो इसमें हम आधा टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल रहे हैं। फ्रेंड्स, आप चाहो तो अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची पीस के भी आप इसमें डाल सकते हो। आधा चम्मच हमने लाल मिर्ची लिया है, आधा टीस्पून हमने धनिया पाउडर लिया है और आधा टीस्पून हमने हल्दी पाउडर लिया है, आधा टीस्पून हमने हींग लिया है और ये हमने शेज़वान चटनी ली है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास तेल वाला अचार हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। मेरे पास अचार नहीं है, इसके लिए मैं ये शेज़वान चटनी डाल रही हूँ। अगर आपके पास शेज़वान चटनी भी ना हो तो आप इसमें एक टीस्पून आप आमचूर पाउडर या तो फिर आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो इसमें हमने एक टेबलस्पून शेज़वान चटनी डाला है। ये जो सूखा मसाला हमने पीस के रखा था वो भी हमने इसमें डाल दिया है।
अब इसमें हम डाल रहे हैं आधा टीस्पून नमक, आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। ये हरा धनिया है, ये मैंने एक मुट्ठी भर के हरा धनिया डाला है। एक टेबलस्पून हम इसमें ऑयल डाल रहे हैं क्योंकि ऑयल बाइंडिंग का काम करेगा। तो हमने हाथ धो के अच्छी तरह से इस मिक्सचर को हम मिक्स कर रहे हैं। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब ये तैयार है स्टफिंग के लिए। तो आइए हम मिर्ची की स्टफिंग करते हैं। तो इसको हम बीच में चीरा लगाएंगे, बस इस तरह से हमें चीरा लगाना है। आइए दूसरी मिर्ची को भी हम इसी तरह से चीरा लगाएंगे। फ्रेंड्स, इस मिर्ची के बीच में जो बीज रहते हैं, आप चाहो तो इसको निकाल सकते हो, अगर आप ना चाहो तो इसको ऐसे ही रहने दीजिए। मैं इन मिर्चियों के बीज निकाल रही हूँ। तो इस चम्मच से अगर आप इस तरह से निकालेंगे तो बहुत आसानी से ये बीज निकल के आ गए हैं। आइए अब हम इसे मसाला स्टफिंग कर देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें डालना है ये मसाले को। तो ये दूसरी मिर्ची में भी हम इसी तरह से ये मसाला भर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी मसाला बनता है और एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसी तरह से हमने सारी मिर्चियों में ये मसाला भर दिया है। आइए अब इसे हम फ्राई पैन में डाल देंगे। तो फ्राई पैन में डालने से पहले हमने फ्राई पैन को गर्म करने को रख दिया है। इसमें हमने दो टेबलस्पून ऑयल लिया है। तो ये ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच राई है। ये राई चटक रही है, इसे हम थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं ये हमारी स्टफ्ड bharwa mirchi. फ्रेंड्स, गैस को आप धीमी आंच पे ही रखें, तेज़ आंच पे इसे ना बनाएं। और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए ढक्कन देके इसको रख देते हैं। तो ये देखिए हमारा चार मिनट हो गया है। आइए इसे हम खोल के देख लेते हैं। आइए इस मिर्ची को हम पलट लेते हैं। मिर्ची थोड़ी सी भारी है तो इसके लिए हमने ये चिमटी लिया है और ये चिमटी से बड़ी आसानी से पलट रहे हैं। तो बस सारी मिर्ची को हमने पलट लिया है। अब इसे हम दोबारा ढक के रखेंगे। इसे हमें दो से तीन मिनट तक और पकाना है। तो ये हमारा तीन मिनट हो गया है। आप इसका कलर देख सकते हैं। इन सारी मिर्चियों को हम पलट लेते हैं और आप देख सकते हैं मसाला भी बहुत अच्छी तरह से पक गया है। अब इसे हम एक मिनट के लिए ढक के रखा था। तो आइए ये ढक्कन खोलते हैं तो आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया हमारी bharwa mirchi तैयार है। आइए इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, मिर्ची में जो मसाले भरे हैं ना, उनकी महक बहुत अच्छी सी आ रही है। अब इसको हम थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश कर लेते हैं। तो ये थोड़ा सा हरा धनिया हमने इसके ऊपर डाल दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं हम आपसे, तब तक के लिए बाय।